हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 14 अप्रैल 2019 और यह हमारी 127वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपका क्वेश्चन का आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक प्रीवियस डे का क्वेश्चन दिया गया है, वो आप सॉल्व जरूर करें। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, हाल ही में जलियांवाला बाग की कौन सी बरसी मनाई गई है? तो इसका सही ऑप्शन है सौवीं बरसी। हाल ही में जलियांवाला बाग की सौवीं बरसी मनाई गई है। पंजाब में अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के पास 13 अप्रैल को रॉलेट एक्ट का विरोध करने पर एक सभा आयोजित की जा रही थी, जिस पर जनरल डायर ने गोलियां चलवाई थी, जिसमें 400 से ज़्यादा लोग मारे गए थे और बहुत से लोग घायल हुए थे। इसी को जलियांवाला बाग हत्याकांड कहा जाता है और हाल ही में इसी की सौवीं बरसी मनाई गई है। तो दोस्तों, इतना आपको जलियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में याद रखना है। Next question, state of world population 2019 के अनुसार भारत की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी है? तो इसका सही ऑप्शन है 1.2%। हाल ही में आई स्टेट ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन 2019 की रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या वृद्धि दर 1.2% है। यह वृद्धि चीन की वार्षिक दर से दोगुनी है। 2019 में भारत की जनसंख्या लगभग 1.36 अरब पहुंच गई है। दोस्तों, यह रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या फंड द्वारा जारी की गई है। तो इतना आपको इस रिपोर्ट के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीएल इतिहास में 100 मैच जीतने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है महेंद्र सिंह धोनी। हाल ही में आईपीएल इतिहास में 100 मैच जीतने वाले खिलाड़ी बने हैं महेंद्र सिंह धोनी। इनकी कप्तानी में चेन्नई ने एक सौ छियासठ मैच खेले हैं, जिनमें से 100 मैच हाल ही में ये जीते हैं। दोस्तों, अब बात आई है आईपीएल की, तो आपको इसके बारे में बता दें, आईपीएल का full form Indian Premier League होता है। इसका पहला संस्करण 2008 में खेला गया था। आईपीएल में कुल 8 टीमें हैं। दोस्तों, आपको बता दें, सुरेश रैना ने सबसे ज़्यादा रन बनाए हैं आईपीएल में। लसित मलिंगा ने सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं आईपीएल में। दोस्तों, आईपीएल में मुंबई और चेन्नई तीन-तीन बार यह खिताब जीत चुकी हैं। और दोस्तों, एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, हाल ही में मुंबई टीम ने आईपीएल में पहली ऐसी टीम बनी है जिसने 100 मैच जीते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया है? तो इसका सही ऑप्शन है के शिवा रेड्डी। हाल ही में के शिवा रेड्डी को सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया है। इन्हें यह सम्मान उनके काव्य संग्रह पक्का की ओट्टी गिलेते के लिए प्रदान किया जा रहा है। बात करते हैं सरस्वती सम्मान की, तो दोस्तों ये सम्मान के के बिरला फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है। पहला सरस्वती सम्मान हरिवंश राय बच्चन को दिया गया था और इनकी रचना थी चार खंडों की आत्मकथा। इसके लिए इन्हें यह सरस्वती सम्मान दिया गया था। दोस्तों सरस्वती सम्मान की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी। तो दोस्तों इतना आपको इस सम्मान के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा युद्ध अभ्यास का समापन हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है बोल्ड कुरुक्षेत्र। हाल ही में बोल्ड कुरुक्षेत्र युद्ध अभ्यास का समापन हुआ है। युद्ध अभ्यास भारत और सिंगापुर के बीच आयोजित किया गया था। इसका यह बारहवां संस्करण है। दोस्तों यह युद्ध अभ्यास झांसी में आयोजित किया गया था। दोस्तों कुछ और अभ्यास आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे, इनके बारे में भी आपको बता दें। अग्नि योद्धा युद्ध अभ्यास भारत और सिंगापुर के बीच किया जाता है। सिम्बेक्स युद्ध अभ्यास भारत और सिंगापुर के ही बीच किया जाता है। वरुण और शक्ति युद्ध अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच किया जाता है। तो इतना आपको इन युद्ध अभ्यासों के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में MadhyaPradesh के किस एयरपोर्ट पर मेंटेनेंस हैंगर बनाया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है राजा भोज एयरपोर्ट। हाल ही में राजा भोज एयरपोर्ट पर मेंटेनेंस हैंगर बनाया जाएगा। भारत स्काउट गाइड और एयरपोर्ट के बीच जमीनी विवाद चल रहा था, पर यह विवाद अब सुलझ गया है और एयरपोर्ट को 20 एकड़ जमीन मिल गई है, जिस पर मेंटेनेंस हैंगर बनाया जाएगा और साथ ही फ्लाइट की नाइट पार्किंग का स्पेस भी बढ़ाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सबसे शक्तिशाली रॉकेट की वाणिज्यिक उड़ान भरी निम्न में से कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है फॉल्कन हैवी। हाल ही में दुनिया के सबसे शक्तिशाली रॉकेट ने उड़ान भरी है और इसका नाम है फॉल्कन हैवी। अमेरिका की निजी अंतरिक्ष एजेंसी स्पेस एक्स ने हाल ही में इस रॉकेट का परीक्षण किया है। यह रॉकेट छः टन भारी है। दोस्तों इसे पृथ्वी से छत्तीस हज़ार किलोमीटर दूरी पर स्थापित किया गया है। दोस्तों खास बात यह है कि ये रॉकेट रीयूजेबल है, यानी इसे दोबारा यूज किया जा सकता है। दोस्तों अब ये रॉकेट का परीक्षण स्पेस एक्स एजेंसी ने किया है, तो आपको इसके बारे में बता दें, इसकी स्थापना करता है एलोन मस्क और इसकी स्थापना यानी स्पेस एक्स की स्थापना 6 मई 2002 में की गई थी।
आईआईपी की रिपोर्ट अनुसार फरवरी माह का उत्पादन में कितनी गिरावट देखी गई है? तो इसका सही ऑप्शन है 0.1 प्रतिशत, यानी जी एक जीरो दशमलव एक प्रतिशत गिरावट फरवरी माह के उत्पादन में देखी गई है आईआईपी के अनुसार। दोस्तों, अब ये आईआईपी क्या है आपको इसके बारे में बता दें। आईआईपी का full form index of industrial production होता है, हिंदी में इसे औद्योगिक उत्पादन इंडेक्स कहते हैं। तो दोस्तों, इतना आपको आईआईपी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में पाँच लाख पेंशनरों का महंगाई भत्ता बढ़ाया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है MadhyaPradesh. हाल ही में MadhyaPradesh में पाँच लाख पेंशनरों का महंगाई भत्ता बढ़ाया जाएगा। दोस्तों, हाल ही में चुनाव आयोग ने राज्य सरकार के महंगाई भत्ते को बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान कर दी है। MadhyaPradesh में पेंशनरों को चार प्रतिशत महंगाई भत्ता बढ़कर मिलेगा। दोस्तों, अब बात आई है MadhyaPradesh की, तो आपको मैप में MadhyaPradesh के बारे में बता दें। मैप में ये जगह MadhyaPradesh को दर्शाती है। MadhyaPradesh की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में की गई थी। MadhyaPradesh की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। MadhyaPradesh के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और MadhyaPradesh की राजधानी है भोपाल। हाल ही में किस देश में पहली ड्रोन डिलीवरी सर्विस शुरू हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया। हाल ही में ऑस्ट्रेलिया में पहली ड्रोन डिलीवरी सर्विस शुरू हुई है। यह ड्रोन के जरिए होम डिलीवरी सेवा शुरू की गई है। यह यह ड्रोन सर्विस ग्लोबल तौर पर गूगल ने शुरू की है। दोस्तों, अब बात आई है ऑस्ट्रेलिया की, तो मैप में आपको ऑस्ट्रेलिया के बारे में बता दें। मैप में ये जगह ऑस्ट्रेलिया को दर्शाती है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा और करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन और ऑस्ट्रेलिया के मोनार्च हैं एलिजाबेथ द्वितीय। तो दोस्तों, इतना आपको ऑस्ट्रेलिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय शॉटपुट खिलाड़ी पर बैन लगाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है मनप्रीत कौर। हाल ही में मनप्रीत कौर पर जो भारतीय शॉटपुट खिलाड़ी हैं इन पर बैन लगाया गया है। मनप्रीत पर डोपिंग के कारण नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी यानी नाडा ने चार साल का बैन लगाया है। इन्होंने 2017 में एशियन चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता था, पर अब यह मेडल भी इनसे छिनेगा। तो आपको याद रखना है, हाल ही में मनप्रीत कौर पर बैन लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूक नायक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही ऑप्शन है बी आर अंबेडकर यानी भीमराव अंबेडकर। हाल ही में चौदह अप्रैल को इनकी एक सौ अट्ठाईसवीं जयंती मनाई जा रही है। दोस्तों, इनका जन्म MadhyaPradesh के इंदौर जिले के महू में हुआ था। दोस्तों, ये संविधान समिति के अध्यक्ष थे और इन्हें उन्नीस सौ नब्बे में भारत रत्न दिया गया था।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर MadhyaPradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट के ले को लेकर हाजिर होंगे। दोस्तों अगर MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके क्वेश्चन का आंसर जरूर देंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।